नमस्कार मैं हूँ नागेनी साथ और आप देख रहे हैं शक्तिजगर ग्राउंड यूज इस वक्त मैं रैपूर जिले के अभनपूर विधान सबा और यह जो आप रास्ता देख रहे हैं यह रास्ता जो है नैस्नल हाइवे एक सोतीस सी पर हम इस वक्त मौझूद है और इसक फक कान्स आप यहां ब들आ हैं इस पर का्रों से देखा या सकता है किस परकार से यह दाली का निर्मांद कर यह चेयर रहा है और यहां रूक से बार्योरि राक्तरवाद के इसमें पूरी जामकारी हम लेंगे यहां पर हमारे साथ कुछ लोग भी है उनसे जामकारी लेंगे कि जिब यह बताएं आपका सुब नाम क्या है इसमें आपको क्या लगता है कि इसमें बेकार काम हुआ है जब काम चल भी रहा था तब भी मैं उनके इंजिनियर्लों को बताया था कि इसमें घटिय क्वालिटी का है निर्मान कर रहे हो करके क्यान कि दूसरे जी जब स्लैप को भी भोला ना तो भरभरा के नीचे गिर गया अपनी गल्ति को छीपाने के लिए उसी गिट्टी में करके अपना लीपा पोती करके चलेगा लिए लग नो इसको बाद में बना लेंगे करके और आज इसका रिजल्ट दिख गया सामने है यहां पर कि किस परकार से अपनी इंजिनियरिंग जबकि वह लाखर रुपय की पढ़ाई खर्च करके इंजिनियर बने हैं और सरकार के काम में किस परकार से लिपा पोती कर रहे हैं इस पर सुप से यहां पर देखा जा सकता है साथ ही मैं जानना चाहूंगा कि यहां पर गिट्टी और सिर्मेंट के क्या रोल है तो आप समझ सकते हो कि लोगों में लोग जब कि इस बारे में बताया हैं कि इस परकार से यहां पर माल मटरियल जो सही रूप से यहां पर लाया नहीं जा रहा है जब कि इसमें जो छड़ है पंद्रे इंस कड़न अच्छी है तो तस इंग इस छड़ रहा है यह आप बताएं कि इस कारिया में आपको क्या पुरुवस्ता हिंका में नजर आ रहा है कारे में सबसे पहले बात है कि जो कॉंक्रीट हुआ है वह ऐसे पैसे रखड़ने से यहां पर दिखा दीजिए वह ज्यादा अच्छा रहेगा यह देखिए यहां पर इसको रखड़ने मांतर से इसका पुरा जो है पुरा ज़ड़ रहा है यह जो गिट्टी है रहना च्छ सबसे पहले बात है कि इनका कॉंक्रीट को देखो एक दम आप से पूरा पैल में निकलता है तो यह देखिए आप जो राता हिस्तों का कोई आप मात्रा ही नहीं पूरा डस्ट बजरी गिति दीख रहा है और यह जो च्छड का जो है बता रहे थे आप च्छड कॉन से यहां कर दाना चीए था जबरत की साब से 16 mm का कम से कम होने ही था यह टेने में यह कितना है वी तो यह जो समझ सकता है जी बताएं बारा बारा सोला का रहाना चीए था और इसका सबसे बहले बात है इसमें गिट्टी कम मात्रा ही नहीं है पुरा डस्क बजिल टाइप का गिट्ट सुबास अगरवाल जी अगर निर्मान कारिया में अगर इस परकार से बात किया रहा है तो वाधी में एक परकार Сे कहा तो तो भरैस्ट चारी इस पर सुरूप से देखा जा सकता है और समझ सकते हो कि आम जंते के टैक्स पJust पैसला से दिल्मानिया जो हो रहा है विकास कारि भर भर आकर जो गिर नहीं है पूर्व किया जा रहा यहाँ पर इतुमक की शिल्मेंट का यूच किया जा रहा है क्ट भी अघ्टे गड़ी यहाँ जब की आना जाना लोगों कफिर आना जाना है जब क्र—णुक्यारियों लोग चाहिद सना है, गवठ्यमेटर सा पहले जहूं तो यह निर्मान कारी है पिलहाल हम कुछ जानकारी मिली है कि करीबन यह जो निर्मान कारी है तिन चार मेहने से भी बंद है असर नाइम आ रहा है कि यहां से जाने के बाद उधर कान चल रहा है कि कुछ तिन चार मेहने से काम पूर्ण रूप है और बंद का कारण है क्या इनको दलाली नहीं मिल पारी है इन धेकदारों और अधिकारी और इन मंत्रियों को जो मंत्रियें उनको दलाली कहीं नहीं नहीं मिल पा रही है इसलिए यहां का काम रूका हुआ है अब देखना यह होगा खबर प्रकासित होने के बाद जो है ठेकेदार और सांती जो 36 सासन के जो PWD के मंत्री है क्या इस कारिये को जल्दी से करवाने के लिए कोई कड़ी कदम उठाते हैं या नहीं उठाते हैं